हेलो फ्रेंड्स वेलकॉम टो माय यूटूब चैनल अनि आज अमा क्लास 11 को मस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक प्रोजेक्टाइल मोशन को विडियो लिए रायेको छुँ यो विडियो मा सब बंदा पहला हमें इसको कॉन्सेप्ट ले राम्मसंग क्लियर गर्चो तेस पछी एसमा यूज हुने फर्मुला अनि फर्मुला को डेरिवेसन है जो अन्धेस पछी केहिनो मेरीकल हर प्रक्टिस गर जो सब अन्दा पहला प्रोजेक्टाइल मोशन को बारे मा बुजां प्रोजेक्टाइल मोशन अरू कही पनी हैना यो युटा जस्ट एस्टो मोशन हो अब हामें और ले क्लास 10 समा चाही कस तो मोशन पड़े थियो भने पची सपोज योटा बड़ी सा योग बड़ी ले 1 किलोमेटर डिस्टान्स 10 मिनाट वा कवर गरे भने इसको स्पीड खटी होंच एस्तो मोशन पड़े थियो चाही योटा डायरेक्शन मा एक्ट गरने मोशन मा त्रहो तरह हमी प्रजेक्टाईल मोशन मा द्योटा डायरेक्शन मा गरने मोशनपड बड़ेक्शन मोशन पर्ठाप सुमान अचहान अइफलेट ग्रैविटी जहार जा सो तो मिन प्रजेक्टाईल मोशन को बड़ेक्शन मोशन और को एक्जांपल तपाइले बास्केटबोल को टिना सकने बास्केटबोल लाई हूप भीत्र फ्याल्द है बा प्रोज़ेक्त तयों मोशनी औरकम अपना ऐघरी तो आधि सस्ट्राइल म से अनरुक्स के वार्याल का इटीराव कोर्ची म है प्रोज़ेक्त बन्यंत्य सर्थक्र आओ मांड माविफ्ल्वेक्ति तो अमधतर क्राविट अब इसको कनसेप्ट ले और राम्ब संगा किलियर गर होई ता सबंदा पहला सपोज यूटा बडी छा यो बडी लाए थ्रो गरनों होयो भने यो मोशन मा आओ छा अनि कस्तों मोशन हुँँचा चस्ट इस्तों मोशन यो कवर गर चा फाइनल यो ग्राउंड मा आओ छा सपोज ठीटा एंगल अता पहले फ्यालनों भयो अनि इनिस्यल भेलोसिटी यू भेक्टर ले फ्यालनों भयो यो ठीटा एंगल अप्रोजेक्शन हो यू भने को इनिस्यल भेलोसिटी अब हामिले इसको कमपोनेंट निकाल चो भने एता तिरो एक्स डाइरेक्शन मा इसको कम पोनेंट यू साइन ठीटा होंचा यू अ मेले था जा कंपोनेंट आ भीक्टर कसी निकाल ज़ा ठीटा यह थीचा जहां त्रह्ट को उथां लॉड़ेको हो उच तहां यू कश था होंचा अन्य अच्छिए थेक अबर्यो नहें अत्यु तक पाराली खिलियर कर आ यूटा भेक्टर यू भेक्टर हो सपोज यूटा यू भेक्टर हो अनि यू होरिजेंटल संग ठीटा डिग्री एंगल मां इनक्लाइन भाये चा अब यहाँ देख्या में प्रपेंडिकुलर ड्रोग अर्च भने भने यू कोस्ट ठीटा भने को बेस्ट भाई हाइट हुँ लुएं विच भने को यू उच यू ऑक्स है इनिचल फेलोचिती इन एक्स डियरेक्शन अनि तााउन जए इनिसल फेलोचीटी इयू ड्रक्ष चल्टा भने को बिचाऊध हायेट मिचल भने को यू एक्स नत्तर फिट भने को परपेंडिकल ऑ्नोचए पो सब्च्ट यू एक्स लाएके यहावाट हीरा शक्चु अफो सिरिने यहाई इनिटिटीने काक्व पोजेट में इनिशेल वेलुसिटी इन वाइड एक्षन यू साइन ठीटा हुँँचा ये ती करा भुजन भुजन भुए है ना येस पच्छी हामे औरको फोर्मुला तिरा लागो अब यहां बाट फूटबल लाए फ्याल दा फूटबल कुने नो कुने टायमा यहां पनी ह suisi the address of shaq 느 पने I willa Yarrnova यहां पनी आए कोला सोभाना मैक्सिमum हाइट माइट कोला वहाओ हमेट मैक्सिमां हाह ये ती ओलाहाय यहां पनी आए कोला हनी फाइनली ग्रांड माइक कोला न यो कि हुजन चपैम लाःग छोग एपन फ्यंकि म स्वय có यह minutes- luxe एत्ती डिस्टान्स रेंज होयो रेंज तेसलिए आर लिद नोट गर छो तो एत्ती कुरा बाट आम लेके बुझे वहने पछी प्रुजेक्टायल मोशन और के पने इसको एक्चुल मिनिंग चाहे जो युए टी प्लेन मात्र होने मोशन हो तेससे पाची हामें येश कुई कमपोनेंट हरू हेलियो औनी अब यू प्रुजेक्टाेल मोशन को दुड़ ड्यारेक्ट्ट मा कॉन्चिडरी裡 गुन्चो गरीन चपाटा ड्यारेक्ट्ट्ट्ट हं नीजेन्चर उससाल होजन पर लिय। हचास्टा म स्वाहले संदगपोरीन अधयरेक्ट्ट्ट्स which is acceleration due to gravity which acts downward मात्र ग्राविटी को influence मा लागने acceleration मात्र एक्ट गर देया चाँ एक्स डाविटी मा को निपनी एक्सलेरेशन छे न एक्स लाइज जेरो हमिरु कॉंसीडर गर चो अनि वाइड डाविटी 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 एक्सलेरेशन एक्ट भे रहा चा ट्रिश से गहरी इक्स डाविटी मां हामिरू कीशिरल वेलोसेटी को ख़ेंच ब्लाइज के प्रहीं गरे था क्यों यू उकॉस्त हुच टे से गहरी वाइड से मां यू-sie टिटः को थैसे जीरो भे बेता, जोना है इसको फेलोसेटी इसको फिलोसेटि रहा है velocity constant x direction मा हुने velocity constant हुँचा तसे गहरी y direction मा हुने velocity अब भेलो सिटी इन y direction को कुरा गरो y direction मा हुने velocity सबन्दा पहला decrease हुदे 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 सबन्दा maximum height मा युटा इस तो point मा आऊचा जहां इसको velocity 0 हुचा अन्दाश फिरी फैनल यू increase गरना थालचा so velocity in y direction or vertical velocity first increases then become 0 at the maximum height and finally increases. So velocity in x direction सदी constant हुचा एता velocity x direction मा लागन जथी पन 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 वेलो सिटी ज़ी constant consider गर्चा अन्य y direction मा लागन वेलो सिटी पहरा decrease गर्चा अन्य maximum height मा आये पची 0 हुचा अन्य तेस पची तेस पची increase गर्चा अब यत्ती बुजी सके पची है में गरू time of flight range अन्य maximum height को expression हरू लेक्छा इसको formula लेक्छा अन्य इसको derivation गर्चा अब फर्स्ट मा time of flight को कुरा गरू सपोज यूटा body सेम तेस्ति मोशन कभर गर्याएको चा अंगल अब प्रोजेक्शन ठीटा नियो यू velocity ले थ्रोभ भायोको चा सपोज यूँ बोडी इनिसियली ए पोजिशन मा थियो अन्य maximum height लाइ B पोजिशन कंसिडर गर्चा अन्य इस फाइनली C पोजिशन कंसिडर गर्चा यूँ बनेको maximum height maximum height ला H max ले पोड़ गर्याएको चा सबंदा पहला यू time of flight को formula चाही मा लेक दिन्छा अन्य पजी इसको प्रूभ हेर ने so time of flight को formula हुँँचा to you sign theta by g ओ यो कसीडर आऊचा ते ओ फिगर बाटर आमसाख किलियर हुँचा सबंदा पहला हामे होले motion कंसिडर गर्णू परचा A देखी B समक motion ले मात्रा कंसिडर गर्णू हेरो let us consider motion in y direction from a to b मात्र भर्टिकल डाइरेक्शन मा motion कंसिडर गर्णू हेरो A देखी B समको लाग मात्रा S मा के हुँचा Initial velocity को x component u cos theta हुँचा तेसे गरी y component u sin theta हुँचा Acceleration due to gravity और Acceleration vertical acceleration चाहिए minus g हुँचा और फाइनल velocity 0 हुँचा ज़ती पनी motion हामे होले वाइड आरेक्शन मात्रा कंसिडर गर्णू गर्णूचा So y direction माई initial velocity u sin theta हुचा Acceleration wide direction माई minus g हुँचा और फाइनल फाइनल velocity चाहिए b मा आर 0 हुँचा हामेला गार्णी नहीर हुचा फर्स माई decrease हुदे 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 यता maximum height मा 0 हुँचा तेस पाइन्क्रीस हुँचा So final velocity Will be 0 meter per second अब हामेला newton slope motion थाचा We know that b is equal to u plus 80 यो जाती पनी motion हामेला y direction माई consider गवड़ायाकोचा Final velocity 0 चा U भनेको Initial velocity in y direction Final velocity in y direction 0 हो Initial velocity in y direction u cos theta अगार्णी निकाले चो हामेरू प्लस को प्लस यो acceleration पनी y direction को acceleration हो So acceleration in y direction minus g अब T भनेको A देखी b सम को time-lay small t ले denote गर चो अब यो भनेको के हुँचा 0 is equal to u cos theta minus gt और gt is equal to u cos theta therefore t is equal to u cos theta by g अब ए देखी b मा लागने time-lay u cos theta by g भन चो भने A देखी c total time-lay kati 2 u cos theta by g भनें चा किना होने जाती time-a देखी b समाजाना मा लाग चा देखी time-a मा लाग चा देखी c मा लाग चा so time of flight capital T become two times small t 2 u cos theta by g यह श्री नहीं time of flight को एक्सप्रेशन लाग डेखी गर्यों अब यह सबन दा मस्ट इम्पोर्टेंट फोर्मूला हो यह से आम माशन लार्ण गर्न होला अब नेक्स्ट मैक्सिमम हाइट को प्रूव मा जाओ अब हमली मैक्सिमम हाइट केल्कुलेट गर्नों को लागी ही वी डिशब्रेशन फ्रम ए तो ब स्थिरकलेशन लाग ने डिशो हाँ एड़र्येशनन लाग ने मोशनन ला इंट कर्सिदर गर्स हो सो लेट उस चांशिटर मोशन इन व डिर्ट आए डिरेक्शन फृब्रशन फ्रम एड टुबी ये देखाँ बिशमा मात्र केल्कुलेट गणने वाई डायाइक्शन मां मों सन कभर भई रायाएचा शो इनिसल फेलोसिटी इन वाई डायाइक्शन इज यू साइन ठीटा फाइनल फेलोसिटी इज 0 मितर्पर सेकेंद अन्यारेस्टि माँ प्लॉच शोम गवरध्रेस्ट् से आड़ेस्ट कोण चाबाये था क्यों बॉक्तों में-टी थैस्ट्नद्र मेर्ला ifallank-वल्मिन पीशोलups श्रकेस्ट्न सोटों अओन दिंहसालेस्ट्टकिन स्रेंजेत्यास आखाचा, we know that Newton's law of motion अनुशार VS कोई इसक्वाइर इसक्वाइर प्लस 2A सुनचा, अब शबवय य डिरेक्शनमा हमेरा रूप कॉंसिडर गर रहा है चो, so U V Y 2y² is equal to u y² plus 2 s egcelleion π abrupt y direction मा अनी displacement पर यॉआ डिरेक्शन मा व सब्सक्राइब को भ्यालिव यहालने रभ पूट गरो भी वाई को ठाव मा 0 0 e square is equal to u y that is u sin theta को whole square plus 2 a y a y भन्यको egcelleion in y direction minus g हुन छो अनी sy which is displacement in y direction कती छो हमना फैन गरनु भन ऐको माक्समामाइब को एक हो द इए चो एक्प्रिस और फैंड करने सूश लाइ एक्पेंग अर्पट लो था स्था रe स्टा रॉचा जisन шόई टेट आनी क्योल थाई आушाई स्ग्यार टेटर भीग स्टवर्स देटर भ्याइब एक्सिमम हाइट को योटा मस्ट इंपोर्टेंट फर्मॉला पन यह बाटन इसक्यों तो यसला है पनी लॉर्ण गरनू होला है अब यसे गहरी हाँ मिले होरिजन्टल रेंज को पनी एक्स्प्रेशन फाइंड गर्चु अब हाँ मिले होरिजन्टल रेंज लाए आल डिनोट कोनी पनी बडी ले ठीटा डिंगरो एंग बाटन रेंजम होन्यै दा लिशन्टलσιंच कोवर्ड पिट अब आरको एक्स्प्रेशन फाइंड गरो मैं यता आर को फोर्मॉला भन दिणि चूत भाए अगाडिने आरको फोर्मॉला होन्या यू fug sin 2 theta upon G your formula like hammy prove also our horizontal range ko lagi we have to consider motion from A to C in X direction X direction malign a motion like our consider going upon a monster so let us consider motion in X direction from point A to C a dekhi system of motion consider gonna our X direction are considered a record so the silly X direction my initial velocity U cos theta U cos theta U cos theta U cos theta and U sin theta guardian a family you crack clear go to the secret about X direction acceleration 0 total distance in X direction capital R horizontal range and time of flight भाहिन नहीं हाल्य यह सबसी फेरी हम लीनुटन स्लोफ मोशन को युजगर आयो प्रूब आल सब्सक्राइब आप यू अच्छिट प्लस हाफ 80S क्यार आव सब्भी मोशन एक्स दैस्टाइब आप अच्छिटर गार्यों को सब्सक्राइब आप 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 एक्सटाइब आप अणिसेलेशन पने एक्स डारेक्षन मान अब आप असब्भी को भैलो यहां हालो इसप्थी में इफ्सक्राइब को रूप आप यह वनेको यू को सठे आप आप टो टाैम हने को टाइम आप फ्लाइट प्लस हाफ यह वनेको एस लेसट इन एक्सक्राइब चेरो यह जीरो स अब जेरो भाई नहीं हालो सो आर को फर्मॉला यू कॉस्ट ठीटा इन्टु टी आयो अनि हाम लिए अनि हाम लिए अगी क्या फाइंड गरे थिए भने पछी टाइम आफ फ्लाइट को एक्स्प्रेशन फाइंड गरे थिए फिच इस टू यू साइन ठीटा वाई जी अवो फ्लाइट को एक्स्प्रेशन हामियएता हाल जो यू को सीटा अनि टी को ठाव माट 2U साइटवाथ अपन जी यू इन्टु यू ए भनेको यू सकायर अनि 2 साइट थिटा को सीटा अपन जी आर देरफोर आर इसओल टू यू स्कायर टू साइट अपन जी सो यू पन याट मस्ट इंपॉर्मूला हो यसलाइ पर इंपर गवाब मसंग याद गरना हो यो तीन गवडा फॉर्मूला को युज गए राहा ही मले जथी पही नुमेरिकल स्टो olduğ मन्चा छली च़ो ईंडा चली चछू नाव लेट्स रिकल आवर फर्मूला हाम लेट तीन गोटा फर्मूला पड़ियो जोना टाइम आफ फ्लाइट को फर्मूला हुँचा 2U sinθटा बाइजी मैक्सिमाम हाइट को फर्मूला हुँचा 2U sinθटा अपन 2G अनि होरिजेंटल रेंज को फर्मूला हुँचा 2U sinθटा अपन लेखना सक्छो साइं टू ठिटा को फर्मूला 2 sinθटा को ट्स्टै एक्सपैंड गारे पसी यह पन यूटा फर्मूला बना पूगो तो यह तीन गोटा फर्मूला को यूजगरा हम लेट निमेडिका पनी सल्व गाना सक्छो छोलियू फॉर्मूला को इसलियू न्मेरिकल ग्रचोँ अब यह नुमेरिकल ग्रचुर्चुर्चोम किसा ज्यूचकत धनना में 보ंटश किसौल यह वाल 5m2 फ्रशिवृ स्टीन मीटल स्याकुट यह वाल 5 2 max यह स्कॉत टाइमए मैक्सिमस भाइट्ब गणनननन 나는 उंप利सेंटाव्रेंट्व मैनी सब्क्रांड सब्क्राइब डैव ने रमशनगा ताउड सब्क मब приг지 गिवेन के चाहा हमले गिवेन हने को ठीटा इसकल थर्टी डिग्री एंगल अप्रोजेक्शन 30 डिग्री अनि भैलो सिटी 5 मिटर पर सेकेंड फर्स्ट मां हमले टाइम आफ फ्लाइट निकालनुँछा हमले था आजा वी नो देट टाइम आफ फ्लाइट को फर्मुला के चा टी इज इकल टू यू साइन ठीटा आपन जी जोस्ट भैलू हालने सब्सक्राइब को यू को भैलू 5 साइन 30 बाइ एसे संदू ग्रैविटी आपने टेन हालने सो 2 5 जा 10 यो 5 यो 5 पनी कैंसल अनि साइन 30 होने को 1 बाइटू सो 0.5 सेकेंड हमलो टाइम आफ फ्लाइट को ती आएवा 0.5 सेकेंड इस आवर एंसर टाइम आफ फ्लाइट को देसे गवरी हमले और को फर्मुला था चा मैक्सिमाम हाइट को लागी पनी मै । ॥ ॥ x ॥ ॥ x ॥ x 2-॥ x 2 जी होने जाय एशांपनी सेम तेस्ति गवर निस्ब्य को व्हालने। Yukow 5, 5 3-4, x 2 x 10 आवर बाइट वाटमी vir6 solveгаलता कती होने अब देसलाइट evolved गरलदा 5 при 16 आउन्छ फाइब आइश्टीन मीटर एंसर होगे मैक्सिमा फाइट को लागे सिमिलरली हाइब ले रेंज पनी फाइड गाना सक्च हो रेंज को फर्मुला छा यूए स्कॉर साइड टुठी टा अपन जी एशा अपनी सभी वैल्यू हाल ने 5 मिंटर पर सेकेंड को स्पीड ले गए गोचा सो 5 स्कॉर साइड 2 इंटु 30 डिग्री बाइटेन 25 साइन 60 को वैल्यू 2 इंटु 30 60 साइन 60 को वैल्यू 3 वै टूंच अपन टेन वह एसलाइस अल्व गादा कती हुंच फाइब टू जा अनि फाइफाइब जा सो एसको एंशर 5 रूट 3 अपन 4 मीटर भालो सो यहां बाटा हम लिखे हैं न सक्चो भाने टाइम फ्लाइट को एंशर 0.5 सेकेंड मैक्सिमाम हाइट 5 रूट 3 अपन 4 मीटर सो आज को लाग यतिनी गरू अब नेक्स्ट वीडियो मा हम यहां वर्ड इस गोल्ड बाटा के ही नुमेरिकल प्रोब्लम हर गरने छो so that's all for today see you guys in the next video thanks for watching thanks love you forever